नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों, भारत के दोस्त देश इजराइल को लेकर के काफ़ी ज़्यादा बड़ी खबर सामने निकल करके आई है और ये खबर भारत के लिए काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव न्यूज़ है। तो दोस्तों, जो भारत का दोस्त देश इजराइल है तो वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा फेरबदल हो रहा है, क्योंकि सबसे पहले तो वहाँ पर भारत के जो कट्टर समर्थक है यानी कि बेंजामिन नेतन्याहू, तो उनके सत्ता में वापस आने के जो रास्ते हैं वे खुल चुके हैं और इजराइल की जो संसद है उसे ऑफिशियली भंग कर दिया जा चुका है और इसकी जो अनाउंसमेंट है वो भी इजराइल के द्वारा पहले ही की जा चुकी है। और अब जल्द से जल्द वहाँ पर इलेक्शन होंगे और साथ ही साथ जो इंसान सत्ता में आ सकता है वो भारत का एकदम कट्टर समर्थक है, यानी कि हम बात कर रहे हैं बेंजामिन नेतन्याहू की। तो इसको लेकर के सबसे पहले तो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर एक आर्टिकल भी देख सकते हैं जहां पर बताया गया है कि बेंजामिन नेतन्याहू के सत्ता में लौटने के सबसे ज़्यादा चांसेस है और ये सबसे ज़्यादा मजबूत दावेदार के साथ यहां पर सामने निकल करके आए हैं। और अगर आप पिछले साल के मुकाबले में इनकी पार्टी की सीटों को देखते हैं तो बताया जा रहा है कि पिछले साल के मुकाबले में इनकी पार्टी की जो सीटें हैं तो उसमें 30% की और बढ़ोतरी हुई है। और इसके बाद ये पहले से ही इजराइल के ऐसे प्रधानमंत्री है जो कि सबसे ज़्यादा लंबे समय तक सत्ता में रहे थे। ये लगभग 12 साल तक इजराइल के पीएम रहे और साथ ही साथ अगर ये दोबारा से सत्ता में आ जाते हैं तो ऐसे में इनका ये जो रिकॉर्ड है ये और ज़्यादा मजबूत हो जाएगा। और इसके बाद अगर आप इजराइल, जापान, फ्रांस और रूस को देखते हैं तो ये भारत के नेचुरल एलाई हैं। तो ऐसे में अगर यहाँ पर कोई भी सरकार बदलती है तो उसका भारत के ऊपर कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन अगर इन्हीं देशों में एक स्ट्रॉन्ग लीडरशिप आती है तो ऐसे में भारत के ऊपर काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ता है। इसके बाद इजराइल में अक्टूबर के मंथ में इलेक्शंस हो सकते हैं, जहाँ पर जो बेंजामिन नेतन्याहू है इनकी सरकार दोबारा से बन सकती है और इनको पाकिस्तान का कट्टर विरोधी माना जाता है। और साथ ही साथ जो पाकिस्तान है उन्हीं के माध्यम से इनको अपने इस कार्यकाल की सबसे बड़ी जीत भी मिलेगी, क्योंकि पाकिस्तान की जो मौजूदा गवर्नमेंट है तो उन्होंने पहले से ही हिंट दे दिया है कि आईएमएफ से लोन लेने के लिए और साथ ही साथ अमेरिका से अपने रिलेशंस को दोबारा से सुधारने के लिए पाकिस्तान इजराइल को मान्यता भी दे सकता है। और इसकी टेस्टिंग करने के लिए कुछ दिन पहले पाकिस्तान ने अपनी एक टीम को या फिर इनके जो ऑफिशियल्स हैं तो उनको इजराइल में भी भेजा था। तो ये बेंजामिन नेतन्याहू के खाते में एक सबसे बड़ी जीत होगी। और इसके बाद अगर आप बेंजामिन नेतन्याहू की वर्ल्ड लेवल पर प्रेजेंस को देखते हैं तो मोदी जी और ट्रंप जैसे जो बड़े लीडर हैं वे इनके सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एलाई है। और साथ ही साथ अगर आप दुनिया के इन सारे समीकरण को देखते हैं तो आपको दिखेगा कि इजराइल में दोबारा से भारत के दोस्त बेंजामिन नेतन्याहू आने वाले हैं। और इसके बाद जो फ्रांस है वहाँ पर जो एनुअल मैक्रोन है वे पहले से इलेक्शन जीत चुके हैं। और इसके बाद भी जो कई ऐसे देश हैं जहाँ पर भारत के खिलाफ की गवर्नमेंट आ चुकी थी तो वहाँ पर दोबारा से प्रो इंडिया गवर्नमेंट इस्टेब्लिश हो चुकी है। और साथ ही साथ अगले इलेक्शन में ट्रंप भी यहाँ पर जीत सकते हैं।
तो दोस्तों इस सबको लेकर के आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।
हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना।